सब्सक्राइब कीजिए फिरी सॉफ्ट एक यूटूब चैनल को और बेल आइकोन को दबाई यह लेटेस टेकला होजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अगर आपके पास है एक कम्ईटर तो उसे ऑपरेट करने के लिए आप माwrस को इस्तमाल ज़रू करते होंगे से काम करते हैं वैसे तो माउस काफी तरह के होते हैं जैसे रेड कलर की LED lights दिखाई देती हैं वो light surface से reflect होकर एक image बनाती है CMOS sensor यानि complementary metal oxide semiconductor sensor उन signals को DSP और digital signal processor को बेशते digital signal processor उन image pattern को analyze करता है और यह देखता है कि पहले की images और अपके images में क्या difference है और उसे से यह पता चलता है कि आपने mouse को किस तरफ हिलाया है digital signal processor उन coordinate को computer को बेशता है और उसे से आपके mouse का cursor काम करता है अगर आप किसी optical mouse को खोल कर देखते हैं तो वहाँ पर आपको CMOS sensor, digital signal processor, LED lights ये सारे part दिखाई देंगे optical mouse के performance ज़्यादा तर surface पर काफी अच्छी होती है लेकिन optical mouse, glossy surface जैसे glass पर अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाता I hope आपको इस वीडियो पसंद आया होगा अगर आपके इस वीडियो से related कोई सवाल है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं मैं उन comments के reply जरूर दूँगा अगर आपको इस वीडियो अच्छा लगा तो इसे like कीजे अपने दोस्तों के साथ share कीजे अगर आप ऐसे और भी interesting videos देखना चाहते हैं तो अब इस screen पर click करके आप हमारी channel को subscribe कर सकते हैं साथी साथ उस bell का icon को press कीजे जिसे आपको हमारे साथे वीडियो के notification मिल जाएंगे thanks for watching good bye